So good morning friends, welcome to my channel EDWARD's WING. And आज JKPSC Assistant Registrar के लिए हमने General Geography का एक टॉपिक जो है वो लास्ट लेक्चर में किया था। आज हम Physical Geography का जो है पहला लेक्चर जो है वो आज स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आपको स्पेशल फोकस जो है वो जम्मू कश्मीर की Geography के ऊपर है, तो हम जम्मू कश्मीर के पर्सपेक्टिव से पढ़ने की कोशिश करेंगे। बाद में अगर वक्त बचेगा तो देखेंगे इंडियन के पर्सपेक्टिव से भी देखेंगे, लेकिन सिलेबस में क्योंकि आपको स्पेशल फोकस जम्मू कश्मीर को करना है तो जम्मू कश्मीर की ही जो है वो ज़्यादातर आपको Geography देखनी पड़ेगी, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। टॉपिक है आज का वो है जम्मू कश्मीर की फिजिकल डिवीजन्स जो हैं उसके ऊपर जो है वो आज हम डिस्कशन करेंगे। ये देखिए जम्मू कश्मीर का जो ये मैप है, जम्मू कश्मीर जब से UT बना आपको पहले पता है कि जम्मू कश्मीर जो है पहले स्टेट हुआ करता था और उसके बाद UT जो है उसको बना दिया गया था 2019 में सेंट्रल गवर्नमेंट के आर्डर पर। उसके बाद जम्मू कश्मीर का ये कुछ नक्शा ऐसा दिखाई देने को बनता है जिसमें आप अगर ये वाला पोर्शन देखोगे तो ये जो है जम्मू कश्मीर का ओरिजिनल पोर्शन है, जो कि मौजूदा वक्त में अगर हम देखें तो जम्मू कश्मीर का जो रियल एरिया है जो जम्मू कश्मीर पोजेस करती है। लेकिन जो इंडियन पर्सपेक्टिव से अगर हम देखें तो ये पीओके का जो एरिया है ये भी जो है ये इंडिया का ही एरिया जो है ये पीओके ने कैप्चर करके रखा है। तो अगर आप जम्मू कश्मीर को देखना चाहते हैं तो पूरा जम्मू कश्मीर ये इतना दिखाई देगा आपको, जो जम्मू कश्मीर UT बनी है। लेकिन आज हम मौजूदा दौर में कितना एरिया जो है पोजेस करते हैं वो ये वाला एरिया है जो कि मैंने आपको इस लाइन के अंदर बताया है, ठीक है। उसके बाद लद्दाख को अलग किया गया था। लद्दाख जो है UT अगर हम रियलिटी में देखें तो लद्दाख UT का ये सारा एरिया जो है ये लद्दाख UT के अंदर आता है, लेकिन क्योंकि चाइना ने जो है यहाँ पर इतना एरिया जो है ये अक्साई चिन का ये कैप्चर कर रखा है, इलीगल ऑक्यूपाई कर रखे रखा है अक्साई चिन का एरिया, तो ये एरिया जो है अभी इंडिया पोजेस नहीं करती, इसके ऊपर चाइना का कंट्रोल है। और अभी मौजूदा हालात में अगर लद्दाख टेरिटरी अगर आप देखोगे UT तो वो ये वाला एरिया पोजेस करती है जो कि अक्साई चिन के अंदर अंदर आपको दिखाई दिया देता है, ठीक है। उसके बाद ये सियाचिन ग्लेशियर है, यहाँ पर अगर आप देख सकते हैं सियाचिन ग्लेशियर के बारे में आपने सुना भी होगा। और उसके बाद ये शक्सगाम वैली है, शक्सगाम वैली है जिसको पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई किया था इलीगल, लेकिन पाकिस्तान ने फिर उसको चाइना को जो है वो हैंड ओवर कर दिया था एक वक्त में। इस एरिया का नाम रहता है शक्सगाम वैली, ठीक है। तो पीओके का जो एरिया है इसमें बाल्टी गिलगिट बाल्टिस्तान एरिया आता है, जो जो ऊपर वाला एरिया, और ये नीचे वाला जो है इसे पाकिस्तान जो है वो आज़ाद कश्मीर के नाम से बुलाता है। हम इसे जो है आज़ाद कश्मीर नहीं कहते, हम इसे पीओके ही कहते हैं, ठीक है। उसके बाद ये जो एरिया जो कि पाकिस्तान ने चाइना को इलीगली दे दिया है, इसे हम कहते हैं शक्सगाम वैली, याद रखिएगा शक्सगाम वैली। और जो एरिया जो है चाइना का ऑक्यूपाइड है इस लद्दाख टेरिटरी में, इसे हम कहते हैं अक्साई चीन, ठीक है। तो ये मैप याद रखिएगा, मौजूदा जो है ऐसा मैप जो है जम्मू कश्मीर का वो आपको देखने को मिलेगा। और ये जो लाइन रहती है, सॉरी इंडिया और पाकिस्तान के बीच जो लाइन है जहाँ पर पीओके और भारत जो है, भारत का मौजूदा कश्मीर जो है वो अलग रहता है, उसे हम कहते हैं पीओके। और अक्साई चीन और लद्दाख के बीच की लाइन को कहते हैं, ठीक है, एलएसी, ठीक है। इसे हम कहते हैं एलओसी और इसे हम कहते हैं एलएसी, ठीक है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल और लाइन ऑफ कंट्रोल। उसके बाद जम्मू कश्मीर के अगर हम डिस्ट्रिक्ट वाइज देखें तो ये जम्मू कश्मीर का मैप जो है वो आपको मौजूदा जम्मू कश्मीर UT का मैप जो है वो ये है। ये लद्दाख का एरिया, इसे हम अभी फ़िलहाल बाहर रखते हैं क्योंकि हमें सिर्फ जम्मू कश्मीर UT के बारे में आज पढ़ना है, तो हम जम्मू कश्मीर UT के बारे में ही देखेंगे। तो ये जो है जम्मू कश्मीर का एरिया है, ये जो पीओके को मिलाकर जो है अभी जो है ये एरिया है। अगर आप पीओके को अगर आप हटा दोगे तो यहाँ से अगर आप देखो कि राजौरी का कुछ एरिया, पुंछ का कुछ एरिया, कुपवाड़ा का कुछ एरिया और मुजफ्फराबाद का कुछ एरिया जो है ये पीओके के अंदर इलीगली उन्होंने ऑक्यूपाई करके रखा है। लेकिन हम पूरा पर्सपेक्टिव से देखते हैं तो ये जो है मौजूदा जम्मू कश्मीर का मैप आपको मिलेगा, जम्मू कश्मीर UT का मैप, जिसमें अलग अलग 20 डिस्ट्रिक्ट जो है वो आपको दिखाई देंगे। मुजफ्फराबाद अभी जम्मू कश्मीर के मौजूदा मैप के अंदर जो है अगर आपको देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ये पीओके में है, पाकिस्तान के ऑक्यूपेशन के अंदर है। और मीरपुर जो है ये भी पाकिस्तान के ऑक्यूपेशन के अंदर है। पुंछ का काफ़ी हिस्सा और राजौरी का काफ़ी हिस्सा भी जो है पीओके के अंदर है और कुपवाड़ा का काफ़ी हिस्सा भी अभी पीओके के पास इलीगल ऑक्यूपाइड है, ठीक है। तो ये है, यहाँ पर आप डिस्ट्रिक्ट देख सकते हैं कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट जो है जम्मू कश्मीर में इस वक्त आपको देखने को मिलते हैं। उसके बाद कुछ फैक्ट्स की अगर बात करें हम फिजियोग्राफी पर जाने से पहले, जम्मू कश्मीर के कुछ फैक्ट्स जो कि आपको एग्जाम में काम आ सकते हैं वो यही है कि जम्मू कश्मीर बना कब है, जम्मू कश्मीर UT कब बनी, तो 31 अक्टूबर 2019 को जो है जम्मू कश्मीर UT जो है वो बनती है। और मौजूदा अगर आप देखोगे UT का साइज़ कितना है एरिया वाइज अगर आप देखोगे तो 42,241 स्क्वायर किलोमीटर जो है मौजूदा की जो हमारी जम्मू कश्मीर UT है उसका साइज़ है। और अगर आप देखोगे तो ये एरिया जो पीओके के अंदर ऑक्यूपेशन है जम्मू कश्मीर का, जो पीओके ने ऑक्यूपाई करके रखा है, पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई करके रखा है, उस एरिया को एक्सक्लूड करके जो है ये एरिया जो है मैं आपको बता रहा हूँ। अगर उसको इंक्लूड किया जाए तो फिर जम्मू कश्मीर जो है सबसे बड़ी UT जो है इस वक्त इंडिया की बन जाए। लेकिन क्योंकि पीओके जो है वो अभी एक्चुअल में हमारे कंट्रोल में नहीं है, तो जो एक्चुअल कंट्रोल जो है इंडिया का कितने एरिया पर है इस वक्त, वो है 42,241 स्क्वायर किलोमीटर।
तो अगर पीओके को मिलाकर आपको एरिया अगर जम्मू कश्मीर का देखना होगा तो लगभग one lakh twenty five thousand square kilometre जो है एरिया आएगा और तब जम्मू कश्मीर जो है इंडिया की सबसे बड़ी यूटी जो है वो कहलाई जाएगी एरिया वाइज। लेकिन क्योंकि जो है इस वक्त जम्मू कश्मीर का जो एरिया पोजेस करता है एक्चुअली वो है forty two thousand two hundred and forty one square kilometre, ठीक है। और सिर्फ अगर हम एक्चुअल ऑक्यूपेशन के हिसाब से देखें तो फिर लद्दाख जो है इस वक्त सबसे बड़ी यूनियन टेरिटरी जो है वो इंडिया की रहेगी। लद्दाख का जो टोटल एरिया है वो लगभग 96,000 स्क्वायर किलोमीटर जो है लद्दाख का एक्चुअल एरिया है, जो कि लद्दाख इस वक्त जो इंडियन गवर्नमेंट जिसके ऊपर कंट्रोल करती है, ठीक है। और अगर हम तो याद रखिए पीओके को मिलाकर जे एंड के जो है सबसे बड़ी यूटी है, और अगर पीओके को छोड़कर अगर हम एक्चुअल कंट्रोल की बात करें कि एक्चुअल कितने एरिया पर कंट्रोल है, तो उस हिसाब से लद्दाख जो है वो इंडिया की सबसे बड़ी यूटी कहलाई जाएगी। और सबसे छोटी यूटी कौन सी रहेगी तो वो रहेगी लक्षद्वीप, ठीक है। तो लक्षद्वीप जो है जिसका एरिया जो है अगर आप देखोगे तो लगभग thirty two thirty three square kilometre area जो है वो लक्षद्वीप यूटी का है। तो सबसे छोटी यूटी जो है वो लक्षद्वीप आएगी एरिया वाइज के हिसाब से, ठीक है। एरिया वाइज की बात कर रहे हैं, पॉपुलेशन की नहीं बात कर रहे हैं। उसके बाद जम्मू कश्मीर की पॉपुलेशन की बात करें तो मौजूदा जम्मू कश्मीर की पॉपुलेशन जो है लद्दाख को निकालने के बाद फिर भी जो है जम्मू कश्मीर की पॉपुलेशन एक करोड़ से भी ज़्यादा है, ठीक है। तो एक करोड़ से ज़्यादा इस वक्त जम्मू कश्मीर की पॉपुलेशन है लद्दाख को अगर हम निकाल भी दें तो। One of the largest UT जो है आज के मौजूदा टाइम में जम्मू कश्मीर की है। जैसा कि मैंने आपको बताया पीओके को इंक्लूड करें तो सबसे बड़ी है, नहीं तो फिर लद्दाख जो है वो आएगी, ठीक है। और अब जम्मू कश्मीर की और लद्दाख की यूटी बन जाने के बाद इंडिया में अब लगभग 28 स्टेट्स जो हैं वो रह गई हैं और 8 यूनियन टेरिटरीज जो हैं वो हो गई हैं। आप कहेंगे कि पहले सात यूनियन टेरिटरी थी, अब जम्मू कश्मीर और लद्दाख को मिलाकर नौ हो जानी चाहिए, लेकिन आपको पता होगा कि दादर और नागर हवेली और दमन एंड दीव जो है उसको जोड़ कर जो है अब एक यूटी बना दिया गया है। तो वो जो दो यूटी थी वो एक बन गई हैं, तो वो छः हो गई सात से, एंड दो ये वाली जुड़ेंगी तो आठ हो जाएंगी, ठीक है। अब इंटरनेशनल बॉर्डर जो है जम्मू कश्मीर यूटी का किस किस के साथ है, पहले आप पढ़ते थे कि चाइना के साथ भी है, तो लेकिन अब जम्मू कश्मीर का जो बॉर्डर है इंटरनेशनल वो चाइना के साथ टच नहीं करता क्योंकि लद्दाख जो है वो अलग हो चुका है। तो मौजूदा हालात में अगर आप देखो तो पाकिस्तान के साथ इंटरनेशनल बॉर्डर है और साथ में अफगानिस्तान के साथ है जम्मू कश्मीर यूटी का। और नेशनल बॉर्डर की बात करें तो पंजाब और हिमाचल प्रदेश के साथ जो है वो इस वक्त जम्मू कश्मीर का नेशनल बॉर्डर टच करता है। उस पर लोक लोकसभा सीट्स की बात करें तो अब जो है पांच लोकसभा सीट्स हो गई हैं, छठी जो है लद्दाख के हिस्से में चली गई है और राज्यसभा की जो है ये चार सीट्स जो हैं इसकी वो हो गई हैं, ठीक है। अब नेचर ऑफ लेजिस्लेचर का देखोगे तो यूनिक कैमरल है, यानी अब लेजिस्लेटिव काउंसिल आपको यहाँ पर दिखाई देने को नहीं मिलेगा जम्मू कश्मीर में, सिर्फ लेजिस्लेटिव असेंबली मिलेगी जो कि लद्दाख में वो भी नहीं है, ठीक है। और उसके बाद लेजिस्लेटिव असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी कितनी है, तो कॉन्स्टिट्यूएंसी कितनी है अब जिन पर इलेक्शन होगा, तो वो मौजूदा अगर हम देखें तो 83 कॉन्स्टिट्यूएंसी हैं और डीलिमिटेशन आपको पता हो चुकी है, रिपोर्ट जो है वो अभी सबमिट करनी बाकी है डीलिमिटेशन कमीशन जो है। उसके बाद जो है सात सीटें जम्मू कश्मीर की और बढ़ जाएंगी लेजिस्लेटिव असेंबली की, टोटल सीटें जो हैं वो अब 90 हो जाएंगी, पीओके को छोड़कर जो इस वक्त इंडिया कंट्रोल कर रहा है जितने एरिया पर, ये उसकी बात हो रही है, ठीक है। और हाई कोर्ट जो है जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट, ये आपको पता है लद्दाख और जम्मू कश्मीर का एक ही हाई कोर्ट रहेगा ये वाला, ओके। उसके बाद आगे अगर आप देखो तो ये कुछ Facts हैं, अगर आपको देखने तो आप देख सकते हैं, आपको शायद एग्जाम में जो है वो काम आ जाए। एमसीक्यू सीरीज़ जब आएगी तो उसके ऊपर भी मैं ये डिस्कस कर दूंगा, लेकिन आपको पता होना चाहिए हाईएस्ट डेंसिटी पॉपुलेशन डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, तो गांदरबल है। लीस्ट डेंसिटी जो है डिस्ट्रिक्ट वो डोडा जो है अब आ चुका है, और हाईएस्ट पॉपुलेटेड डिस्ट्रिक्ट जो है जम्मू कश्मीर है। लीस्ट पॉपुलेटेड डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ है। District with highest sex ratio that is Kulgam and Shopian. District with least sex ratio Kupwara. Highest literacy Jammu में है एंड सबसे कम लिटरेसी रामबन में है। बिगेस्ट डिस्ट्रिक्ट जो है अब जो है वो डोडा हो गया। पहले आपको पता है लेह लद्दाख होता था जब लद्दाख जे एंड के का पार्ट होता था। अब अगर आप देखोगे तो डोडा जो है वो सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट जम्मू कश्मीर का हो गया है और सबसे स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट जो है वो अब वो है गांदरबल, ठीक है। तो ये कुछ Facts हैं, ये भी अगर आप देख सकते हो। उसके बाद ये 20 डिस्ट्रिक्ट हैं जिसमें से 10 डिस्ट्रिक्ट ये जम्मू के हैं, 10 डिस्ट्रिक्ट जो है कश्मीर के हैं। एक क्वेश्चन आपको हेल्थ इंस्पेक्टर में मिला भी था इसमें से कि जम्मू डिस्ट्रिक्ट जो है, सॉरी जम्मू रीजन का कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, इजी क्वेश्चन था, यहाँ से आप देख सकते हो। उसके बाद 2006 में जो है कुछ आठ नए डिस्ट्रिक्ट जो बनाए गए थे जम्मू कश्मीर में, वो आपको भी याद रखना है, जिसमें से चार जो थे ये कश्मीर डिवीज़न में बनाए गए थे और चार जो थे वो जम्मू डिवीज़न में बनाए गए थे। गुलाम नबी आज़ाद की सरकार थी उस टाइम, ठीक है। तो ये फैक्ट भी आप याद रख सकते हैं, शायद आपको एग्जाम में काम आ जाए, ठीक है। अब फिजियोग्राफी स्टार्ट करते हैं। देखिए फिजियोग्राफी क्या होगी, किसी भी एरिया के फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बताना, यानी उसके क्लाइमेट कैसा है उस एरिया का, सॉइल वेजिटेशन कैसी है, लाइफस्टाइल कैसा है, माउंटेनियस एरिया है या प्लेन एरिया है या कैसा भी एरिया है, उसकी फिजिकल फीचर्स जो है उसको बताना, उसे हम कहते हैं फिजियोग्राफी। और जम्मू कश्मीर की Physical Geography की बात करें, फिजियोग्राफी की बात करें, तो उससे जम्मू कश्मीर को लगभग पाँच छः हिस्सों में जो है डिवाइड पहले किया जाता था, लेकिन अब लद्दाख प्लेट्यू इसके अंदर नहीं आता है। और ग्रेटर हिमालय जो है अगर इसको हम देखें जो आखिरी पार्ट है, ये भी अब काफ़ी, अगर हम देखें तो इसका काफ़ी हिस्सा अब लद्दाख यूटी के अंदर आता है, तो इसके ऊपर भी हम ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। इसके अलावा जो ऊपर वाले चार हिस्से हैं जिसमें आउटर प्लेन जम्मू के एरिया में आएंगे, शिवालिक्स जो है ये भी जम्मू के एरिया में आएंगे, मिडिल हिमालयाज जो हैं ये आधे आधे आ जाते हैं जम्मू एंड कश्मीर में, और वैली ऑफ कश्मीर जो है इसके ऊपर जो है हमारा मेन फोकस रहेगा। लेकिन थ्योरी स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक डायग्राम बता दूं। ये देखिए, ये चार पार्ट जो हैं वो याद रखिए, तो ये पांचों पार्ट याद रखिए, इसको हम देखते हैं कहाँ से लेके कहाँ तक हैं। तो सबसे पहले अगर हम जम्मू कश्मीर का ये जो मैप है, अगर आप साउदर्न एरिया में आ जाओगे, यहाँ पर आपको आउटर प्लेन्स जो हैं ये दिखाई देंगे, जिसे फुट हिल प्लेन्स के नाम से भी जाना जाता है। तो सबसे साउदर्न एरिया में जो आ गए आपके फुट हिल प्लेन्स, इसके ऊपर अगर आप नॉर्थ में जाओगे तो आपको ये शिवालिक्स दिखाई देंगे। ये पूरी रेंज जो है ये शिवालिक्स की रेंज है, जो कि आपको ग्रीन कलर में दिखाई दे रही है। उसके बाद ऊपर आओगे आपको ये लेसर हिमालय दिखाई देंगे, इन्हें मिडल हिमालय भी बोलते हैं, इन्हें पीर पंजाल रेंज भी बोलते हैं। और उसके ऊपर यहाँ पर ये जो है ये आपको वैली ऑफ कश्मीर दिखाई देगी, जिसमें आपको झेलम प्लेन दिखाई दे रहा है, कारेवास दिखाई दे रहे हैं। एंड उसके बाद जो है ये ग्रेटर हिमालय जो रीजन जो है स्टार्ट हो जाता है, ज़ंस्कर रीजन है, ये अब लद्दाख में आता है, लेकिन थोड़ा बहुत जो लिंक इसका जम्मू कश्मीर के साथ है वो मैं आपको पढ़ा दूंगा, ठीक है। तो देखते जाइए, ये भी याद रखिएगा नॉर्थ टू साउथ जो है कौन कौन सा एरिया जो है फिजिकल डिवीजन का आता है, शायद आपको ये भी आ सकता है। ईस्ट टू वेस्ट तो नहीं पूछेंगे क्योंकि ये नॉर्थ टू साउथ ही जा रहा है, तो नॉर्थ टू साइड साउथ या साउथ टू नॉर्थ जो है वो क्या ऑर्डर है वो भी याद रखिएगा, ठीक है। अब थ्योरी शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम पढ़ेंगे फुट हिल्स प्लेन के बारे में, यानी आउटर प्लेन्स के बारे में। सॉरी, तो आउटर प्लेन्स की बात करें तो आउटर प्लेन्स जो है ये प्लेन आपको पता है बनते कहाँ से हैं। जब कोई भी नदी जो होती है, नदी बहकर आती है, अपने साथ जो है सिल्ट क्ले वगैरह लेकर आती है, जो भी रास्ते से उसको सिल्ट क्ले मिलता है पहाड़ियों से या दूसरी जगह से, वो फिर जब उसका लास्ट एरिया आता है जहाँ पर वो उसका स्पीड कम हो जाती है, वहाँ पर वो जितना भी सिल्ट क्ले वगैरह या एलुवियल सॉइल होती है उसको वहीं पर डिपॉजिट करती है और वहाँ पर वो प्लेन बना देती है। वहाँ से जो है वो ऐस इस तरह से प्लेन बनते हैं। तो जम्मू के जो आउटर प्लेन है ये कौन सी नदियाँ बनाती हैं? रवि, तवी एंड चिनाब। तीनों रिवर्स जो है ये ओरिजिनेट होते हैं आपकी मिडल हिमालय से, यानी लेसर हिमालय से, ये पीर पंजाल रेंज जो है यहाँ से जो है ये ओरिजिनेट होते हैं। आगे भी हम बढ़ेंगे और वहाँ से जो है, वहाँ से जम्मू तक जो इनका रास्ता तय होता है उसके बीच में जितनी भी डस्ट वगैरह होती है, जितना भी क्ले, सिल्ट, एलुवियल डिपॉजिट्स, जो भी रास्ते में इनको मिनरल्स वगैरह मिलते हैं, उन्हें साथ ये लेकर आते हैं और जम्मू के एरिया में आकर वो इसको डिपॉजिट्स कर देते हैं और वहाँ पर जो है ये प्लेन्स बनाते हैं जिन्हें हम कहते हैं आउटर प्लेन, ठीक है। तो ये शिवालिक के साउदर्न साइड में आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर ये शिवालिक से और इसके साउदर्न एरिया में आपको ये प्लेन देखने को मिलते हैं, ठीक है।
उसके बाद ये प्लेन्स कहाँ से स्टार्ट होते हैं, तो अगर आपको देखोगे तो अखनूर से लेकर अगर आर एस पुरा तक देखोगे तो आपको ये प्लेन मिल दिखाई देंगे। उसके बाद ऊपर चले जाओ आप तो कठुआ के पार्ट हैं, सांबा के पार्ट हैं, यहाँ पर भी आपको जो है ये फ्लड प्लेन्स सॉरी ये आउटर प्लेन्स जो है ये देखने को मिलते हैं। और ये आउटर प्लेन्स जो है जम्मू कश्मीर के, ये इंडिया के जो ग्रेट प्लेन हैं, इंडिया का आपको जब इंडिया की फिजियोग्राफी पढ़ोगे तो वहाँ पर भी ग्रेटर प्लेन्स जो है इंडिया के वो शुरू होते हैं। और ये प्लेन जो है जम्मू कश्मीर के, ये इंडिया के ग्रेटर प्लेन का ही एक हिस्सा है, ठीक है। उसके बाद क्या रहता है कि अल्टीट्यूड इनका लगभग 325 से लेकर 350 मीटर तक रहता है, यानी इनकी जो ऊंचाई अगर आप देखोगे तो कई जगह पर 325 मीटर की है और कई जगह 350 मीटर की है। और फर्टाइल होते हैं ये काफ़ी, आपको पता है एलुवियल डिपॉजिट्स के अंदर होते हैं तो काफ़ी फर्टाइल माने जाते हैं ये प्लेन। और यहाँ पर जो मेन खेती जो है वो होती है वो होती है वीट की और राइस की, ठीक है। उसके बाद एक टर्म आती है खड टर्म आती है। खड टर्म्स जो है ये आपने काफ़ी जगह पढ़ी होगी, इसका मतलब होता है हिल स्ट्रीम, ठीक है। तो पहाड़ों में जो भी नदियाँ वगैरह बहती हैं उसे हम खड्स कहते हैं। ये जो है पिक्चर है जिसमें आप देख सकते हो खड्स क्या होते हैं, यहाँ से आपको आइडिया लग जाएगा खड्स क्या है, ठीक है। तो ये हैं खड्स, यानी हिल स्ट्रीम्स जो होती हैं, जो पहाड़ों में नदियाँ वगैरह बहती हैं, उन्हें हम कहते हैं खड्स, जो कि आपको आउटर प्लेन ऑफ जम्मू में देखने को मिलते हैं, ओके। उसके बाद आगे अगर हम चलें तो साउथ से नॉर्थ की तरफ चलोगे तो ऊपर आपको शिवालिक्स जो हैं वो देखने को मिलते हैं। शिवालिक्स जो हैं इन्हें हम आउटर हिमालयाज़ के नाम से भी जानते हैं, याद रखिएगा, और इन्हें हम जम्मू हिल्स के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ भी याद रखिएगा, इन्हें इन्हें हम जम्मू हिल्स के नाम से भी जानते हैं, ओके। दो तीन नाम हैं। और ये कहता है कि नॉर्थ ऑफ आउटर प्लेन, यानी आउटर प्लेन जो अभी हमने पढ़े उसके नॉर्थ में जो है आपको दिखाई देते हैं। और ये यंगेस्ट माउंटेन है, एशिया कॉन्टिनेंट जो है इसका सबसे यंगेस्ट कॉन्टिनेंट जो है वो शिवालिक्स को ही माना जाता है। और हिमालय, इवन जो हिमालय पर्वत है हमारा, उसकी भी यंगेस्ट पीक जो है वो ये शिवालिक्स ही मानी जाती है। हालांकि ये हज़ारों करोड़ों साल पहले जो है ये पीक बनी है, लेकिन फिर भी सबसे लास्ट में अगर कोई पीक बनी है तो वो शिवालिक्स पीक बनी है। तो ये यंगेस्ट पीक जो है वो हिमालय की भी है और एशियन कॉन्टिनेंट्स में जो पहाड़ हैं उसमें से भी जो है ये यंगेस्ट पीक है सबसे, ठीक है। उसके बाद अगर आप विड्थ की बात करोगे तो ये 20 किलोमीटर जो है इनकी चौड़ाई है, और लगभग हाइट की बात करोगे तो कई जगह 600 किलोमीटर है, कई जगह 1200 किलोमीटर तक भी हाइट जो है आपको शिवालिक्स देखने को मिलते हैं। उसके बाद जम्मू सिटी जो है वो इस शिवालिक हिल्स पर ही लोकेटेड है, इसलिए हम इसे जम्मू हिल्स के नाम से भी जानते हैं। और ये सी लेवल से अगर आप देखोगे तो लगभग 366 मीटर हाई जो है ये आपको शिवालिक रेंज पर जम्मू की सिटी जो है वो बस्ती दिखाई देगी। कौन सी नदी के किनारे है जम्मू सिटी? तो तवी नदी के किनारे है। ये क्वेश्चन आपको आता भी एग्जाम में, याद भी रखिएगा। और ये साउदर्न एंड पर है, यानी शिवालिक्स के साउदर्न एंड पर जम्मू की सिटी आपको दिखाई दे दिखाई देगी।
उसके बाद मानसर एंड सुनी सुरिनसर लेक के बारे में भी आपने सुना होगा, ये भी आपको शिवालिक हिल्स के ऊपर ही दिखाई देने को मिलती हैं और जम्मू के ईस्ट में जो है ये आपको दिखाई देंगी। जम्मू से पूर्वी दिशा के दिशा की तरफ जो है वो आपको शिवालिक हिल दिखाई देंगी। और ये जो है कितनी हाइट पर अगर आप मिले आपको मिलेगी तो ये सी लेवल से लगभग 600 मीटर ऊपर जो है वो आपको मिलेगी, ठीक है। जम्मू के ईस्ट में है लेकिन जम्मू से ये थोड़ी हाई मानी जाती है, हाई एल्टीट्यूड्स पर पाई जाती हैं, तभी यहाँ पर ठंड काफ़ी होती है, लोग जो है घूमने के लिए भी यहाँ पर काफ़ी जाते हैं गर्मियों में जम्मू से। उसके बाद दो चीज़ें यहाँ पर भी आती हैं, कंडी एंड धुन, ठीक है। तो कंडी एरियाज़ जो हैं ये भी शिवालिक हिल्स में पाए जाते हैं और दून्स जो हैं ये भी शिवालिक हिल्स के हिल्स में पाई जाती हैं। अब सवाल आता है कंडीज़ क्या है, तो कंडीज़ क्या हो गए, अंडुलेटिंग स्लोप्स, ठीक है, बिटवीन रवि एंड चिनाब। तो मान लीजिए ये रवि, ये रवि रिवर है एंड ये आ गया आपका Chenab river, Ravi river and Chenab river जो है ये आपका गया। इसके बीच में जो है आपको कुछ स्लोप्स दिखाई देंगे, अप्स एंड डाउन्स जैसे स्लोप्स जो हैं ये आपको दिखाई देंगे, इन्हें हम कहते हैं कंडी एरियाज, ठीक है। आपको डायग्राम भी मैं दिखाता हूँ, ये जो है डायग्राम, ये आपको कंडी एरियाज की डायग्राम दिखाई देगी। यहाँ पर अगर आप देखोगे ये कुछ एरिया जो है ये ऊपर हैं एंड कुछ एरिया जो है अगर आप देखोगे फिर डाउन है, फिर कुछ एरिया ऊपर से कुछ डाउन से। इससे जो ऐसे जो अंडुलेटिंग स्लोप्स हैं कौन से रिवर के बीच में, रवि एंड चिनाब के बीच में जो अंडुलेटिंग स्लोप्स रहते हैं इन्हें हम कहते हैं कंडी एरियाज। उसके बाद दूसरी टर्म जो आती है वो है दून्स। तो दून्स का नाम तो आपने सुना ही होगा, देहरादून्स। दून्स, दून्स है क्या है, dunes are actually longitudinal valleys, ठीक है। तो लॉन्गिट्यूडनल वैलीज जो आती हैं हमारे शिवालिक हिल्स के बीच में उसे हम दून्स कहते हैं। काफ़ी सारी वैलीज जो है एग्जाम्पल हैं, जैसे कि बसोली की वैली है, सुंदरबन की वैली है, इससे जो है ये एग्जाम्पल्स हैं दून्स की। तो दून्स की डायग्राम भी अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये देखिए, दो तरफ पहाड़ जो है आपको दिखाई दे रहा है और बीच में जो है ये लॉन्गिट्यूडनल वैली जो है ये आपको दिखाई देगी और यहाँ से भी आगे जो है ये वैली कंटिन्यू करेगी। इस तरह की एक वैली जो होती है जिसके दोनों तरफ पहाड़ों बीच में ऐसे वैली टाइप की लॉन्गिट्यूडनल वैली टाइप की जो एरिया बनता बना रहता है उसे हम कहते हैं दून्स, ठीक है। तो ये है शिवालिक के बारे में। और इसके बाद नेक्स्ट चीज़ आती है वो है मिडल हिमालय। अब मिडल हिमालय जो है इसे हम लेसर हिमालय के नाम से भी जानते हैं और इसे हम हिमाचल के नाम से भी जानते हैं। याद रखिएगा, तीनों नाम याद रखिएगा, कोई भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब मिडल हिमालय कहता है कि मिडल हिमालय के अगर ईस्ट में अगर आप देखोगे तो ईस्टर्न बाउंड्रीज की कौन बनाता है, वो है आपका रवि रिवर। और अगर आप वेस्टर्न बाउंड्री की बात करोगे तो कौन वेस्टर्न बाउंड्री बनाता है, पुंछ डिस्ट्रिक्ट। यानी पुंछ डिस्ट्रिक्ट और रवि रिवर के बीच में जो है ये मिडल हिमालय जो है ये लाइज करते हैं। हाइट इसकी अगर आप देखोगे तो 1820 मीटर भी हाई है कहीं पर और कहीं जगह 2400 मीटर भी हाई है, ठीक है। 240 नहीं है, 2400 मीटर है, 2400 मीटर जो है ये हाई है। और अगर आप वाइड देखें कितने चौड़े हैं तो लगभग 10 से 60 किलोमीटर जो है इनकी विद्युत रहती है, ठीक है। कौन कौन से फॉरेस्ट जो है मिडल हिमालयाज़ में पाए जाते हैं तो आपको पता है देवदार के फॉरेस्ट जो है, पाइन के फॉरेस्ट या फिर फिर के फॉरेस्ट जो हैं ये आपको मिडिल हिमालयाज़ या लेसर हिमालयाज़ के माउंटेन्स में दिखाई देंगे। उसके बाद जो सो शुरू में मैंने आपको बताया था कि रिवर रवि हो, तवी हो, बसंतार हो, उज हो, ये सारे कहाँ से ओरिजिनेट होते हैं? मिडिल हिमालयाज़ के अंदर से ही ओरिजिनेट होते हैं। यहीं से बहकर जो है ये जम्मू तक जाते हैं और फिर वहाँ से पाकिस्तान की तरफ भी रवाना हो जाते हैं इनमें से कुछ रिवर्स, ठीक है। उसके बाद जम्मू कश्मीर नेशनल हाईवेज़ की बात करें, जम्मू कश्मीर नेशनल हाईवे आज जो जम्मू से श्रीनगर की तरफ नेशनल हाईवे जाता है वो भी कहाँ से कार्व आउट किया गया है? तो वो भी मिडिल हिमालयाज़ की छाती को चीर कर जो है इसको बनाया गया है जम्मू कश्मीर नेशनल हाईवे। और उसके बाद आखिरी क्वेश्चन बड़ी बार आता है, जेकेएसएसबी के एग्जाम्स में भी देखने को मिला है, जेकेपीएससी के एग्जाम में भी देखने को मिला है कि श्री माता वैष्णो देवी जी की जो सेक्रेड केव है वो कौन से हिमालयाज़ में है? तो ये भी मिडल हिमालयाज़ में है, मिडल हिमालयाज़ या लेसर हिमालयाज़। और कौन सी हिल्स पर है? मिडल हिमालय की एक हिल है जिसे त्रिकुटा हिल्स के नाम से जाना जाता है, तो त्रिकुटा हिल्स के ऊपर जो है माता वैष्णो देवी की सेक्रेड केव है, आपको जो दिखाई देती है। ओके, नेक्स्ट जो है वो है वैली ऑफ कश्मीर। तो वैली ऑफ कश्मीर के बारे में अगर आज कश्मीर की वैली जो है ये आपको आ, सुना ही होगा। सबसे पहला डायलॉग अगर कश्मीर की वादी को लेकर कोई आता है तो वो है कि कश्मीर की वैली जो है वो बाउल शेप है। बाउल शेप होने की वजह से बाउल आपको पता ही होगा, आपने घर में भी सर्विंग बाउल्स जो हैं वो देखी होंगे, जो कि चारों तरफ जिसकी दीवार होती है एंड बीच में जो है से कप लाइक स्ट्रक्चर हो रहता है। और उसमें क्या होता है कि जो भी चीज़ आप डालोगे तो उसके बीच में ऐसे इकट्ठी होती शुरू हो जाएगी। और इसकी एग्जांपल आपने 2013 के फ्लड में भी देखी होगी, जब फ्लड आया था तो कश्मीर वैली में पानी इकट्ठा होना शुरू हो गया था, उसे आउटलेट नहीं मिल पा रहा था और वो पानी खड़ा का खड़ा रह गया। जब बारिश बंद भी हो गई थी उसके बाद भी कई दिन तक पानी वहाँ पर खड़ा रहा। वो क्यों? क्योंकि इसकी शेप की वजह से, ये बाउल शेप जो है कश्मीर वैली, उसकी वजह से यहाँ पर जो भी चीज़ लिक्विड में है वो खड़ी रहेगी वहाँ पर। इसके चारों तरफ जो है आपको पता है हिल्स हैं जो कि इसके बाउल की शेप दे देती हैं और बीच में जो है ये एक वैली की तरह आपको दिखाई देती है। एक सौ तीस किलोमीटर लॉन्ग है और लगभग 40 किलोमीटर वाइड जो है कश्मीर की वैली जो है वो है। अल्टीट्यूड कितना है तो आपको पता है सबसे जितने भी हमने अभी तक माउंटेन पढ़े उसमें से सबसे हाईएस्ट है। हालांकि इससे भी हाईएस्ट जो है अल्टीट्यूड वो ग्रेटर हिमालयाज़ का दिखाई देने को मिलता है, पढ़ेंगे आगे हम। लेकिन अभी मौजूदा में अगर कश्मीर वैली की बात करें तो लगभग 2770 मीटर से लेकर 5500 मीटर तक भी जो है कुछ इसके पीक्स जो है वो दिखाई देती हैं। उसके बाद कहता है कि बनिहाल पास जो है यानी जवाहर टनल के नाम से भी जिसको जाना जाता है, ये कश्मीर की ओनली एग्जिट है जो कि जम्मू की तरफ आती है। यानी जम्मू से अगर आपको, सॉरी कश्मीर से अगर आपको जम्मू की तरफ आना है तो आपको बनिहाल पास से आकर आना पड़ेगा। तो कई बार क्वेश्चन आता है कि जम्मू और कश्मीर के बीच का लिंक एरिया कौन सा है, तो डैट इज़ बनिहाल पास। और अगर आपको लद्दाख जाना है कश्मीर से तो फिर आपको जोजिला पास की तरफ से होकर जाना पड़ेगा, ठीक है। झेलम जो है वो मेन रिवर है पूरे कश्मीर वैली का। झेलम जो है एकमात्र मेन रिवर है जो कि पानी जो है वो प्रोवाइड करता है, पीने का पानी हो या फिर इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने के लिए। सबसे मेन रिवर जो है कश्मीर का वो है झेलम रिवर। और उसकी ट्रिब्यूटरीज को भी याद रखिएगा, ये भी पूछे जा सकते हैं। विश्व लिदार, एरिन एंड मधुमती जो हैं ये झेलम रिवर के ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है। और झेलम रिवर कहता है कि वैली को लीव करता है कहाँ पर, बारामूला जॉर्ज पर। तो जब बारामूला जॉर्ज पर झेलम रिवर जो है वो कश्मीर वैली को छोड़ता है और वहाँ से पीओके की तरफ होता हुआ ये पाकिस्तान में घुस जाता है। अब कहता है कि कश्मीर वैली के अंदर आप आप देखोगे तो अनंतनाग से लेकर बारामूला के बीच में झेलम रिवर क्या करता है कि एलुवियम का एक थिक डिपॉजिट जो है वहाँ पर लगा देता है, ठीक है। तो झेलम रिवर क्या करता है कि अनंतनाग और बारामूला के बीच में एक एलुवियम का डिपॉजिट, जैसे कि हमने पीछे देखा रवि, तवी और चेनाब जो है जम्मू प्लेन्स के अंदर आउटर प्लेन्स बनाती हैं, तो यहाँ पर झेलम जो है वो बारामूला से लेकर अनंतनाग के बीच में एक एलुवियम का थिक डिपॉजिट जो है उसे लगा देता है और वो काफ़ी फर्टाइल होता है, जिसमें कश्मीर में कश्मीरी जो रहते हैं वो राइस की कल्टीवेशन इसके ऊपर करते हैं। उसके बाद एक टर्म आती है कारेवा टर्म जो है ये आपको दिखाई देने को मिलती है कश्मीर वैली जब भी आप पढ़ोगे तो वहाँ पर करेवा पर आपको मिलता है। करेवा एक टाइप का सॉइल स्ट्रक्चर है जो कि कश्मीर में पाया जाता है। लोकली जो है इसे वुदार के नाम से भी जाना जाता है। ये भी कभी बार आपको क्वेश्चन मिलता है कि करेवा जो है उसको लोकली किस नाम से जाना जाता है, तो वुदार के नाम से जाना जाता है। होते क्या है, एक्सटेंसिव फ्लैट टॉप स्ट्रेचेस होते हैं लैंड की, यानी ज़मीन का ही एक हिस्सा है जो कि बिल्कुल ऐसे फ्लैट टॉप लैंड स्ट्रक्चर जो है वहाँ पर आपको मिलते हैं। काफ़ी ज़्यादा फर्टाइल जो है ये स्ट्रक्चर जो है वो आपको देखने को मिलते हैं, जो कि झेलम रिवर के साइड्स में आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो झेलम रिवर जहाँ भी बहता है तो उसके साइड्स में आपको फ्लैट टॉप स्ट्रक्चर जो है ऐसे दिखाई देने दिखाई देते हैं ज़मीन के, जिसे कि हम कहते हैं करेवास, ठीक है। और ये ज़्यादा एक्सटेंसिव कौन सी साइड में होते हैं, तो झेलम रिवर की जो लेफ़्ट साइड रहती है वहाँ पर जो है ये ज़्यादा बड़े जो हैं ये लैंड स्ट्रेचेस आपको दिखाई देने को मिलते हैं और ये काफ़ी फर्टाइल होते हैं। और ये इनका यूनिक फीचर जो है वो है सेफ्रॉन की कल्टीवेशन, यानी इन कारेवा सॉइल्स के ऊपर कश्मीर में सेफ्रॉन जो है वो उगाई जाती है, जिसकी वजह से जो है ये काफ़ी फेमस रहते हैं। एग्जाम्पल काफ़ी हैं, मतान वुदार है, यानी मतान कारेवा है, ज़ैनपुर है, खुशीपुर है। लेकिन सैफरॉन के लिए जो सबसे फेमस कारेवा सॉइल है वो कौन सी है, वो है पैम्पोर कारेवा या फिर पैम्पोर वुदार के नाम से भी जाने जाते हैं। इसको जो है क्यों इतना इम्पोर्टेंस दी जाती है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो है सैफरॉन जो है सैफरॉन की कल्टीवेशन वो पैम्पोर वुदार के ऊपर ही जो है वो कश्मीर में होती है, तो इसलिए ये ज़्यादा सिग्निफिकेंट है। तो बाकी भी वुदार से वहाँ पर भी सैफरॉन की कल्टीवेशन होती है, लेकिन सबसे ज़्यादा कल्टीवेशन जो है वो पैम्पोर वुदार के ऊपर होती है, ये भी याद रखिएगा। उसके बाद साइड वैलीज जो हैं ये भी आपको एक टर्म दिखाई देती है जब भी आप कश्मीर वैलीज़ के नाम, कश्मीर वैलीज़ के बारे में पढ़ते हैं। होता क्या है, साइड वैलीज़ अगेन वैलीज़ की तरह ही होती हैं। जैसे हमने पीछे पढ़ा था दून्स के बारे में कि लॉन्गिट्यूडनल वैलीज़ होती हैं, तो ये भी वैलीज़ होती हैं जो कि झेलम रिवर के द्वारा बनाई जाती है। तो कश्मीर में जो भी झेलम रिवर जो है वो अपने कोर्स के दौरान जो वैलीज़ बनाता है उसे हम कहते हैं साइड वैलीज़। एग्जाम्पल आपके पास है सिंध वैली है, दक्षगाम वैली है या फिर लिदार वैली है। ये जो हैं ये सारी वैलीज जो हैं ये झेलम रिवर के द्वारा बनाई जाती हैं और इन्हें हम साइड वैलीज़ के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। और साइड वैलीज़ में मेन ट्राइब जो है वो कौन सा इनहेबिटेट करता है, तो वो है गुज्जर ट्राइब। तो गुज्जर ट्राइब जो है वो साइड वैलीज जो रहती हैं कश्मीर में जो कि झेलम रिवर के द्वारा बनाई जाती हैं, उसमें मेन ट्राइब जो है वो गुज्जर रहता है, ठीक है। ये यहाँ पर इस पिक्चर में आप देख सकते हैं कि वुदार्स हैं यानी करेवा सॉइल्स हैं जिसके ऊपर जो है कश्मीर में सैफरॉन की कल्टीवेशन हो रही है। ये सैफरॉन है आपका, देखने को अगर आप देख सकते हो फ्लावर्स की तरह होता है और इसके पेटल्स जो हैं, ये फ्लावर पूरा काम नहीं आता, इसके अंदर पेटल्स होते हैं जो कि रेड कलर के होते हैं। वो पेटल्स जो हैं उसका जो है सही में मेडिसिनल वैल्यूज़ है एंड उसकी एरोमेटिक वैल्यूज़ जो हैं वो भी काफ़ी सारी हैं जिसकी वजह से इसको यूज़ किया जाता है। और काफ़ी जो है ये महंगा है, आपको पता है इसकी कीमत जो हज़ारों में होती है, कई हज़ार रुपए का ये एक के जी जो है आपको देखने को मिलता है। कहीं कहीं जो बेस्ट क्वालिटीज़ के हैं वो लाख तक भी होते हैं, एक एक लाख तक के भी जो है वो एक के जीज़ मिलते हैं, ठीक है। तो ये है सैफरॉन। उसके बाद आखिर में अगर हम चलेंगे तो ग्रेटर हिमालयाज़ जो हैं वो आते हैं, क्योंकि अब ये जो है जैसा कि मैंने मैप पर भी बताया आपको ये लद्दाख का पार्ट है, तो इसके बारे में अब हमें ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। लद्दाख का हिस्सा है, थोड़ा जो जम्मू कश्मीर के साथ लिंक है वो हम ज़रूर पढ़ेंगे। लेकिन सबसे पहली बात है कि ग्रेटर हिमालय जो है इन्हें हम हिमाद्रीज़ के नाम से भी जानते हैं और लोकली अगर आप कहोगे तो लोकली इनको लोकली इनको ज़ंस्कार के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। हिमाद्री भी और ज़ंस्कार भी। ये ग्रेटर हिमालयाज़ क्या करते हैं कि ग्रेटर हिमालयाज़ हमारी कश्मीर वैली को इंदस वैली से जो है सेपरेट करते हैं, ठीक है। यानी इसकी एक तरफ इंदस वैली और एक तरफ इसकी कश्मीर वैली है। हाँ जी। तो एक तरफ इसकी इंदस वैली है और एक तरफ इसकी कश्मीर वैली है और बीच में आपको ग्रेटर हिमालयाज़ जो है वो दिखाई देते हैं। तो ये क्वेश्चन भी आता है कि अमेरिका की कश्मीर वैली और इंदस वैली को कौन सी चीज़ सेपरेट करती है, दैट इज़ ग्रेटर हिमालय। और ग्रेटर हिमालय के दो कौन से नाम हैं, हिमाद्री एंड ज़ंस्कार। उसके बाद जो कुछ कोल्डेस्ट प्लेस है इंडिया के, जैसे कि द्रास हो गया या फिर रंगडूम हो गया, ये एरियाज़ भी आपको ग्रेटर हिमालयाज़ में ही देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर टेम्परेचर जो है वो माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है सर्दियों के टाइम, ठीक है। तो ये काफ़ी कोल्डेस्ट एरिया है इंडिया के और ये एरियाज़ जो हैं आपको ग्रेटर हिमालयाज़ के ऊपर दिखाई देते हैं, ठीक है।
तो इतना ही है फिजियोग्राफी ऑफ जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें तो यही Physical Division है। इसके अलावा लद्दाख है तो उसे हमें पढ़ने की अब ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो अब J&K का हिस्सा नहीं। इसके अलावा जो छोटे मोटे छोटे मोटे फैक्ट जो रहेंगे वो आपको मैं एम सी क्यू एस जो इसकी वीडियो आएगी कल तक जो है आपको एम सी क्यू एस की वीडियो मिल जाएगी, उसमें हम जो थोड़े बहुत फैक्ट्स अगर बचते भी हैं इसके तो वो हम वहाँ पर डिस्कस कर लेंगे और आपका जो है ये टॉपिक लगभग कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हम Economic Geography पर एक लेक्चर जो है अगली सीरीज़ में लाएंगे एंड then आपका Climate and Soil type जो है उसके ऊपर भी लेक्चर लाएंगे और उसके बाद फिर हम जनरल एंड Physical Geography जो है इसके ऊपर जो है फर्दर जो है इसके आगे जो अंदर टॉपिक आते हैं वो हम डिस्कस करते रहेंगे। जैसा कि मैंने आपको कहा था कि Physical Geography और General Geography में काफ़ी सारे टॉपिक्स आते हैं तो इसको अभी वक्त लगेगा, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि आपको एक ओवरव्यू जो है वो मिल गया है, Physical Geography का भी मिल गया है और General Geography का भी मिल गया है, आपको पता है क्या-क्या पढ़ना है और बाकी जो है वो हम इकोनॉमिक्स और जो दूसरी Geography बची है उसको हम पहले कवर कर लेंगे, उसके बाद जो है हम ये टॉपिक फिर से स्टार्ट करेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही, बने रहिएगा मेरे चैनल के साथ, देखते रहिए EDWARD's WING।